दोस्तों, वेलकम है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। कर्मचारियों, पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स के लिए मैं आपको अभी चार से पाँच बड़े अपडेट में देने वाला हूँ। साथ ही साथ आपको कई सारे इसमें खुशखबरी भी हैं और फाइनली जो है आपका जुलाई 2022 से जो महँगाई भत्ता और महँगाई राहत यानी डीए और डीआर है, उसकी अनाउंसमेंट को लेकर के मैं बड़ी खुशखबरी देने वाला हूँ। बाकी और भी बड़े अपडेट्स हैं, पूरे वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में लास्ट तक। और अगर चैनल पे पहली बार आएँ तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। हम आपके लिए ऐसी न्यूज़ इन्फॉर्मेशन लाते रहते हैं। साथ ही साथ चैनल सब्सक्राइब करने के बाद में बेल आइकन को भी प्रेस करिएगा, तभी आपके पास हमारी वीडियोस की लेटेस्ट नोटिफिकेशन हो आएगी और आप हमारे वीडियोस को इसी तरीके से आप आगे भी वॉच कर पाएंगे। ये वीडियो थोड़ा सा बड़ा हो सकता है, लेकिन आपको जो है कई सारे अपडेट्स देखने को मिलेंगे जिनसे आपको जो है आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे, चाहे वो डी ए डी आर पर हो, चाहे वो अठारह मंथ डी ए एरियर पर हो, फिक्स्ड मेडिकल अलाउंसेस पे हो, आपकी बेसिक पेंशन में बढ़ोतरी से रिलेटेड हो, और भी कई सारे अपडेट देने वाला हूँ। चलिए पहली बार अपडेट की तरफ लेके चलते हैं। तो कर्मचारियों और पेंशनर्स के लिए जो 18 जो आपका जुलाई 2022 से महंगाई भत्ता और महंगाई राहत है, उसकी जो एजेंडा कैबिनेट बैठक में जाने वाला था, उसकी जो फाइल है वो वो टेबल पर पहुंच चुकी है। यानी कि उस जो एजेंडा केबिनेट मीटिंग में होगा उसमें जो है महंगाई भत्ते और महंगाई राहत का भी मुद्दा उसमें रहेगा। अमर उजाला में छपी खबर के अकॉर्डिंग आप देख सकते हैं आपकी स्क्रीन पर भी, केंद्र सरकार के कर्मचारियों पेंशनर्स को पहली जुलाई से ही महंगाई भत्ता, डीए व महंगाई राहत डीआर मिलने की राह प्रशस्त हो गई है। केंद्रीय कैबिनेट की बैठक के एजेंडे वाली टेबल पर डीए डीआर की फाइल पहुंच गई है। सूत्रों के मुताबिक अब उस फाइल पर कैबिनेट की मुहर लगना बाकी रह गया है। इससे पहले जब भी कभी वह फाइल टेबल पर पहुंची है तो डीए डीआर यानी महंगाई भत्ते और महंगाई राहत की घोषणा हुई है। इस बार भी डीए और डीआर में चार से पाँच फीसदी की वृद्धि हो सकती है। मौजूदा समय में चौंतीस परसेंट की दर से महंगाई भत्ता मिल रहा है। अगर इसमें चार फीसदी की बढ़ोतरी होती है तो डीए और डीआर को की दर जो है अड़तीस फीसदी तक पहुंच जाएगी। और इसके अलावा जो है महंगाई भत्ते में चार से फीसदी पाँच जो चार परसेंट महंगाई भत्ता में बढ़ोतरी होगी। उसके बाद केंद्र सरकार जो है आप सभी को पता है कि एक साल में दो बार डीए और डीआर में बढ़ोतरी करती है। और अब जो है इसका जो पूरा all India consumer price index का डेटा के अकॉर्डिंग जो है अब आपको जो पूरा सारी चीज़ें जो भी रहेंगी वो अब लास्ट सितंबर के मंथ तक जो है इसमें सारी चीज़ें अपडेट हो जाएंगी। साथ ही साथ कर्मचारियों और पेंशनर्स के जो अड़तीस परसेंट महंगाई भत्ता में बढ़ोतरी के साथ ही आपको जो है जुलाई और अगस्त महीने का आपका डीए एरियर भी प्रोवाइड कराया जाएगा। तो ये बड़ी अपडेट थी आपके डीए डीआर पर। अब दूसरी जो बड़ी अपडेट आ रही है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। दूसरी बड़ी अपडेट जो है वो आपके फिक्स्ड मेडिकल अलाउंसेस पर है। जैसा कि आप सभी को पता है कि ऐसे पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स जो कि non C G H S areas में रहते हैं, जहाँ पर सी जी एच एस के हॉस्पिटल्स नहीं है, सी जी एच एस के डिस्पेंसरीज नहीं है या वहाँ उनके वेलनेस सेंटर नहीं है, तो उन ऐसे क्षेत्र में, ऐसे एरिया में नॉन सी जी एच एस कर्मचारी पेंशनर्स को और फैमिली पेंशनर्स को उनको फिक्स्ड मेडिकल अलाउंसेस प्रोवाइड कराया जाता है, जो कि एक हज़ार रुपये है। तो ऐसे में पेंशनर्स एसोसिएशन ने सरकार को एक लेटर लिख के बोला है कि सरकार जो है फिक्स्ड मेडिकल अलाउंसेस की जो रेट है उसको एक हज़ार रुपये से बढ़ा करके तीन हज़ार रुपये करे, क्योंकि जो ओपीडी का खर्च है, मेडिसिन की कॉस्ट है, वो काफ़ी हद तक बढ़ चुकी है, जो कि एक हज़ार रुपये में पॉसिबल नहीं हो पाती है। तो ऐसे में पेंशनर्स को बहुत ज़्यादा दिक्कत का सामना करना पड़ता है। तो सरकार से रिक्वेस्ट की गई है कि सरकार जो है एक हज़ार रुपये से बढ़ा करके तीन हज़ार रुपये करे, जिससे पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स को बहुत ज़्यादा राहत मिल सके। आप सभी को पता है कि फिक्स्ड मेडिकल अलाउंसेस के ये सब रिक्वेस्ट पर सरकार का आंसर भी आया है। सरकार ने बोला है, गवर्नमेंट ने बोला है कि जो स्कोवा की मीटिंग हुई थी उसमें आंसर आया था कि सरकार जो मैटर जो है ये पूरा अंडर कंसिडरेशन है, इसके रिगार्डिंग या इससे कंसर्न मिनिस्ट्री और डिपार्टमेंट इसमें काम कर रहे हैं, इसमें कोई ऑफिशियल अपडेट आएगा तो वह आपको ज़रूर बता देंगे। अब बड़ी खबर की तरफ लेके चलते हैं जो आ रही है आपके 18 मंथ के डीए और डीआर पर। आप सभी को पता है कोविड के टाइम पे 18 मंथ का जो डीए और डीआर की तीन इंस्टॉलमेंट्स थी उनको फ्रीज किया गया था, लेकिन बाद में जो है डीए और डीआर को बढ़ते क्रम में यानी रेस्पेक्टिव क्रम में आगे जो है महँगाई भत्ता और महँगाई राहत आप सभी को दिया गया था। लेकिन जो 18 माह का डीए डीआर था का एरियर्स था वो आपको नहीं दिया गया था। ऐसे में अब जो खबर आ रही है, अब मीडिया में ऐसी खबरें आ रही हैं कि सरकार जो है सितंबर के लास्ट मंथ में जो कैबिनेट की बैठक हो रही है जिसमें डीए और जो आज जो चार परसेंट महँगाई भत्ते और महँगाई राहत का आ, मुद्दा है, यानी कि चार परसेंट की महँगाई भत्ते और महँगाई राहत की अनाउंसमेंट होने वाली है, उसमें ही जो है 18 महीने के डीए और डीआर की जो है घोषणा हो सकती है, ऐसा मीडिया में खबरें आ रही हैं। लेकिन मुझे, लेकिन मैं आपको बता दूं, मुझे नहीं लगता कि अभी जो है 18 मंथ का डीए और डीआर की घोषणा जो है वो इस मंथ हो सकती है, क्योंकि सरकार ऑलरेडी जो है चार परसेंट डीए और डीआर का जो है बढ़ा रही है। तो ऐसे में जो है कर्मचारियों और पेंशनर्स के लिए जो 18 मंथ का डीए डीआर है तो इस बढ़, इस महीने जो बढ़ना बहुत ही कम चांसेस हैं, लेकिन फिर भी कुछ कहा नहीं जा सकता। लेकिन अकॉर्डिंग टू मी बहुत कम चांसेस हैं कि आपको 18 मंथ का डीए और डीआर इस समय आप सरकार आपको प्रोवाइड करा पाए। दूसरी बड़ी चीज़ है जो आपके यूनियंस और फेडरेशंस हैं, उन्होंने सरकार से टाइम टू टाइम जो है लेटर लिख करके 18 मंथ के डीए और डीआर की जो एरियर्स है उसको जो है रिटर्न करने की, वापस करने की सरकार से रिक्वेस्ट की है। और उन्होंने ये भी बोला है कि गवर्नमेंट जो है सेटलमेंट की सिचुएशन में आए और कर्मचारियों और पेंशनर्स को अगर एक बार में पैसा नहीं मिलता, मिल सकता है पूरे एरियाज़ का तो तीन से चार अलग अलग इंस्टॉलमेंट्स में कर्मचारियों और पेंशनर्स को जो अठारह माह का डीए और डीआर है वो उनको प्रोवाइड करा पाए। और अब लेके चलते हैं आपकी सबसे इंपॉर्टेंट खबर पर जो आ रही है पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स के मैं की बेसिक पेंशन में बढ़ोतरी को लेकर के। जी हाँ दोस्तों, कर्म पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स के जो बेसिक पेंशन है उसमें बढ़ोतरी से रिलेटेड बड़ी खबर आ रही है। पेंशनर्स एसोसिएशंस ने या पेंशनर्स यूनियंस ने सरकार के सामने, मैं अपने प्रीवियस वीडियो में भी बताया था कि सरकार के सामने एक रिक्वेस्ट रखी थी, दो ऑप्शन दिए थे या बोल सकते हैं दो प्रपोजल दिए थे पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स को कि वो उन दोनों में से जो है कुछ भी लागू करके पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स को राहत दे। पहला जो ऑप्शन था मैं बताने जा रहा हूँ, आप बहुत ध्यान से सुनिएगा और आप हमें कमेंट करके भी बताइएगा कि आपके हिसाब से उनमें कौन सा ऑप्शन सबसे बेस्ट है। पहला जो ऑप्शन है कि हर पाँच साल में या पाँच साल के ब्लॉक में पेंशनर्स की पेंशन जो है उसमें पाँच परसेंट की सीधी सीधी बेसिक पेंशन में बढ़ोतरी कर दी जाए। जैसे साठ से पैंसठ साल के बीच में पाँच परसेंट की, पैंसठ से सत्तर साल के बीच में दस परसेंट की, सत्तर से पचहत्तर साल के बीच में पंद्रह परसेंट की और पचहत्तर से अस्सी साल के बीच में आगे जो है वो आपको पता है कि सातवें वेतन आयोग के हिसाब से उसमें ऑटोमेटिक जो है अस्सी साल के बाद में बीस परसेंट बेसिक पेंशन में बढ़ोतरी हो जाती है। तो पहला प्रपोजल ये था। दूसरे की बात करें कि हर साल जिस प्रकार से एग्जिस्टिंग एम्प्लॉयज़ की यानी जो सर्विंग कर्मचारी हैं उनकी पेंशन, उनकी सैलरी में तीन परसेंट की बेसिक वृद्धि की जाती है, तो उसी के अकॉर्डिंग एटलीस्ट वन परसेंट की इंक्रीमेंट किया जाए बेसिक पेंशन में पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स का, जिससे उनको बहुत ज़्यादा राहत मिल सके। तो ये दो बड़े प्रपोजल थे, इसमें अभी तक कोई भी जो है आंसर नहीं आया या वो आंसर जो है उसी आंसर आंसर के अकॉर्डिंग जो है बहुत सारी चीज़ें इसमें हैं, तो मैटर अंडर कंसिडरेशन है। जो भी इसमें ऑफिशियल अपडेट आएगा हम आपको ज़रूर बताएंगे। आप हमें कमेंट करके बताइए कि आपके हिसाब से कौन से जो मैंने आपको इश्यूज़ बताए, कौन कौन सी जो न्यूज़ थी वो अच्छी थी या कौन कौन सी में क्या क्या जो है अमेंडमेंट की ज़रूरत है। साथ ही साथ ये दोनों पेंशन के ऑप्शन में कौन कौन से ऑप्शन बेटर हैं आप सभी के लिए। तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिएगा, शेयर सभी के साथ करिएगा। ऐसी न्यूज़ इन्फॉर्मेशन और अपडेट्स के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेगा।